देश की आर्थिक राजधानी मुंबई बहुमंजिला इमारतों का शहर है और यहां पर रियल स्टेट की बहुत ही एहमियत है मेरे साथ है राजन बंदिलकल जी जो की नरेटको के नेशनल प्रेसिडेंट है जो बजेट आया हुआ है आप इसे किस तरह से देखते हैं और रिय इसे डेवलोपर मैं करता हूं कि बजेट बहुत अच्छा है लेकिन अगर आप मुझे कंजूमर के निजरेश से पूछोगे तो आप बेशक कंजूमर बिचारा बहुत नाराज है क्योंकि कंजूमर की काफी अपेक्षा थी और हमने युएंट डेवलोपर ने या क्योंटी कम की प्रीमियम कम किये तो उसका benefit कंजूमर को डेवलोपर ने पास्वाण किया और जैसे entertainment में कहा जाता कि entertainment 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 चाहिए वैसे ही real estate में हम कहते हैं कि हमको सेल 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 ही चाहिए तो कंजूमर नाराज है अगर कंजूमर नाराज है तो फिर रिएल स्टेट में आप लोगों की नाराज़ी वाजिब है और जब आपको शुद्रीन नहीं मिलेगा तो फिर बिल्डिंग बनाने गर क्या होता है कि दिखो आज अगर आप देखोगे तो गए कम से कम मेरे ख्याल से साथ से आठ साल में हलाकि सारे राउ मट्रियल के दाम बढ़ गए, लेबर के दाम बढ़ गए, गवर्मेंट के प्रीमियम्स बढ़ गए, फिर भी डेवलपर ने उसको हमेशा एब्सार भी किया हुआ है और कंजुमर को प्राइज नहीं बढ़ है कि ताकि हमने ही हर टाइम पर हर मौके पर हमने ये मुद्दा उठाय हुआ कि आज अगर हम सो रुपया की अगर मकान बेश थे तो उसमें 35 मतलब 33 से 37 रुपया मतलब हर एक राज्य में अलग अलग है तो इतना पैसा सिर्फ सरकार को जाता है तो आज कंजुमर को लगता ह यह मंगा हो गया विल्डर पैसे कमा रहे हलांकि विल्डरों के हलत कीया है वह से बिल्डर शिक्राइं में बहुत सारे चोटे-चोटे-चोटे बिल्डर से और हमने यह में ने यहां hap में मुंबई की बात करो तो यहां पर इंफ्राइस्ट्रक्चर बढ़ रहा है मेट्रो पूरे शहर को जो है वो कवर कर रहे हैं आप लोगों कि क्या प्लानिंग है कि शहर के बाहर कुछ तो मैं वो कारणों में नहीं जाना चाहता हूं लेकिन अगर आप देखो कि मुंबई के सटेज जितने भी शहर है आप थाना बोलो कल्यान बोलो नभी मुंबई बोलो मिरा भाहिंदर बोलो वो सारे जगाप पर लोगों का बसना हो गया वो सिटी मुंबई के एक सबर्ब से भ दन फॉर लाइफ और मुंबई अगर आप बोलो तो थाना में कोई चीज ऐसी नहीं है कि जो मुंबई में मिलती है इस बजट के साथ ही आप लोग जो है कंज्यूमर को सस्ता घर किस तरह से देंगे एक मेरा अन्तिम सवाल है है रिए ले मैं नी हम सस्ता घर देने से ज्यादा हम अच्छा घर देने के बारे में विचार करेंगे क्यु specs बाद हमारे को रिएब ने भी कहा हुआ है कि उसकी जो पांच साल तक तो हमको उसकी गयरेंटी लेनी चीए जो में बहुत कुछ मिला है जो लोगों को दिखाई नहीं देता है क्योंकि आज हमारे को सबसे ज्यादा तकलीप वाली काम कोई है तो permission किये जो आज आप बोलो कि developer को एक दपे वो land खरीदता है land खरीदने के बाद जब approval को डालता है और उसको जब पूरी permission मिलती है मेरा कहने का मतलब environment बोलो civil aviation बोलो और बाकी permissions जितनी भी अगर बाजों में defense है तो defense किये तो इतनी सारी permissions हमको लेनी पड़ती थी कि उसके अंदर उसके तैत दिर्मला सिता रामन जी ने और मोदी जी जो अपना प्राइम मिनिस्टर सर है उन्होंने कहा कि हम एक कमिटी बनाएंगे और कमिटी इसके उपर देखेगी कि बाबा सच में हमारी क्या अच्छे लोगों को मतलब जिसका नॉलेज है जिसकी इसके अंदर परक है और जो इसमें सच्मुच पॉजिटिव सुझाओ दे सकते हम कोई गलत चीज करना नहीं चाहते और रेरा के बाद कोई डेवलपर चाहा कर भी गलत नहीं कर सकता है अगर आपको इस बजट से सहुलियत मिले तो कंजूमर को भी तो मिलेगी यह जो सहुलियत यह इंडायरेक्ट हो गया कि आज हमको जो एक प्रूवल में कम से कम बारा से आटरा महिने लगते थे हाला कि ऑन रेकौड यह कहा जाता है कि तुमको साथ दिन में एप्रूवल मिल दुसरा ही मुद्दा चेंज होता है जब अगर आप बोलते हो कि मुदी जी ने सबसे अच्छा काम जो किया अगर आपको पता होगा कि आपने जब पता नहीं आपको पता है नहीं पता लेकिन जब हम 10th होते थे 10th की जब मार्किट मिलते है तो हम तुरंद जो special executive magistrate या किसी वह authority थी तो उससे क्या हो गया कि जब आपको कहा जाता है कि आप खुद साइन करो तो आप जब गलत साइन करो कि ने तो आपके हाथ कतराएंगे हाला कि जब आप एक special executive magistrate के पास जाते हो तो मुझे पता नहीं होता है कि क्या सच है क्या जूट है और क्या होता है कि यह जितने भी थे यह political figure थी और उनके यहां पे तो बिचार लोगों की तो ऐसी हालत थी कि इतनी भीड लगती थी कि जब 10th की परिक्षा हो गए तो उनक कि यह यह बहुत ही बड़ा पहलू है शायद अभी यह लोगों को अभी की जनरेशन को पता नहीं चलेगा क्योंकि उन्होंने हम लोगों ने राशन में लाइन लगाई है सब जगा लाइन लगे आज तो आप एक बटन प्रेस करो तो सब चीज घर में आती है तो उनको यह नहीं पता होगी तो यह जो बदलाव है ऐसा ही बदलाव हम देख रहे हैं कि बबाबा आप घर बैठोगे प्लान सब्मिट करोगी तो आपके घर पर प्लान का एपरोल आ जाएगा वो दिन हम देखना चाहते है यह जिनका कहना है कि जो बजट आया है उसमें थोड़ा निर पार्थी अबीपी न्यूज मुंबाइ